हेलो दोस्तों तो आज फिर स्वागे तो मेरे यूट्यूब चैनल जैराटो टोट इन पर आप लोगों का तो आज हम लोग जो बात करेंगे वह बात करेंगे कैसे आप जो है शोपीफाई स्टोर के अंदर वोर्टसप चेट विजेट एड़ कर सकते हैं सबसे पहले मैं आपको अपना शोपीफाई स्टोर दिखा देता हूं यहां पर आप देख सकते हैं यह वोर्टसप चैट विजेट अवेलेबल नहीं है जैसा कि हमें दिख रहा है अब हमें जो है वोटसप चैट विजेट एड़ करना है तो सबसे पहले हम लोग जैसे यह website open होगी आपको इस टाइप से यह URL जो है मिल जाएगा description के अंदर आप वहां से भी क्लिक करके open कर सकते हैं उसके बाद में आपको widgets पे जाना है आपको जो भी template चाहिए वह साथ ही templates यहां पर available है अभी जो मैं select करता हूं जो जो चाहिए वहां पर continue with this template के उपर click करने के बाद में अब हमें start करना है start chat button, chat bubble जो भी आपको चाहिए वह सब आपको यहां पर मिल जाता है अब यहां पर mobile number हम लोग add करेंगे तो mobile number के अंदर जो भी client के mobile number है वह हम लोग add कर देता है तो mobile number मैं add कर देता हूं तो यहां पर जो है client का mobile number हम लोगों ने add कर दिया है अब यहां पर यह बोल रहा है make sure to remove plus और 00 before your phone number and add your country code तो यहां से 00 प्लस हमको remove कर देना यहां पर country code जो है हम लोगों को पहले paste कर देना अपने mobile number के पहले अब यहां पर chat bubble का icon जो है कैसा चीए वह आइकन आ चुका है यहां पर उसके बाद में chat header header में आपको जो भी photo वगेरा change करनी है या remove करनी है वह आप यहां से कर सकते हैं तो मैं dummy user की photo add क कर लेता हूं तो यहां पर मैंने support का एक icon download कर लिया है उसके बाद में जो है हम लोग icon को यहां पर setup करेंगे choose from library से आप यहां पर multiple images यह वो भी आप select कर सकते हैं और अगर आपको अपने computer से कोई भी picture update करनी है तो वो भी आप यहां से कर सकते हैं मैंने अभी अपने computer से picture जो है वो एड कर लिये आप देख सकते हैं यहां पर image URL अपडेट हो गया है अब इसका नाम भी जो है वो आप add कर सकते हैं जो भी आपके brand का name है वो आप brand name दे सकते हैं यहां उसके बाद में हम लोग जो है यहां पर add to website पर click करेंगे अब यह आपक account को sign up पर click कर दिया है अभी मेरा account create हो जाएगा उसके बाद में email ID के तुरू login कर सकता हूं जी mail के तूप login using your email address and password but not confirm the email to login with the external account please confirm your email पर्स्ट जहां पर यह कुछ issue create कर रहा है email ID तो मैं दूसरी email ID से login कर लेता हूं यहां पर जहां पर email ID से मेरी दूसरी email ID से login हो चुका है अब हम लोग create widget पर click करेंगे यहां पर widget पर आने के बाद में same वही process करना है जो अभी हम लोगों ने process किया था यहां पर यहां पर जो है mobile नमबर आपको पेस्ट करना है विद कंट्री कोड के साथ में चैट वबल को आपको खाली छोड़ देना है नेम के अंदर आपको brand का नेम अपडेट कर देना है उसके बाद में हम लोग जो है upload from computer के तुरूप यहां पर जो picture है वो change कर देंगे हमारी chat की hi there how we can help you तो यह message वगेरा आगया है welcome message के अंदर आप कुछ भी enter कर सकते हैं जो भी आपको update वगेरा करना हो अब यहां पर हाई देर के आगे welcome to ggc silver यह मैंने एक message टाइप कर दिया और उसके बाद में जो है यहां पर करने बाद में बेक पर क्लिक करेंगे दुबारा start chat बटन के उपर क्लिक करेंगे show icon पर क्लिक करने बाद में अब इसे publish कर देंगे यहां पर फ्री आइकन मिल जाता है यहां पर 200 व्यूज मिल जाता है तो हम लोग फ्री वाले प्लान पर ही जाएंगे प्लान सेलेक्ट करने के बाद में आपको यह script देता है यहां पर आप देख सकते है copy and paste code to your website Shopify वगेरा सब चीजों का इसने टुटोरियल भी दे रखा आपको अब आपको यह code जो है वह copy कर लेना है copy करने के बाद में अब आपको जाना अपने Shopify store पे Shopify store के admin में जाने के बाद में Shopify admin में जाने के बाद में आपको online store के उपर क्लिक करना है यहां पर Online store पे क्लिक करने के बाद में आपको यह 3 dots पे क्लिक करने के बाद में Edit code के ऊपर यहां पर क्लिक कर देना है जैसे ही आप Edit code क्लिक करेंगे आपको यह फोल्डर दिखे का layout folder के अंदर आपको ऐग जो फाईल दिख जाती है इस code को आप पूरा का पूरा पेस्ट कर दीजिए, उसके बाद में आप यहां पे save कर दीजिए, जैसे ही आपने यह code पेस्ट किया, यह automatically एलपसाइट का code ले लिया इसने, अब हम लोग जो है, रिलोड करेंगे, तो रिलोड करके एक पर देख लेते हैं, यह देखिए, वार् पसंद आया हो तो प्लीज चैनल को like और subscribe जरूर करेंगे, तो प्लीज चैनल को like और subscribe जरूर करेंगे,